नमस्ते साथियों, 12 जनवरी 2023 को सामूहिक सूर्य नमस्कार अर्थात युवा दिवस के रूप में मनाए जाने से संबंधित दिशा निर्देश प्रेषित किए गए हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो साथियों, यह है मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग का पत्र और इसी के साथ में हमारी पत्र यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो इन पत्रों में जो जानकारी दी गई है, ठीक है, जिला शिक्षा केंद्र का भी पत्र है, तो इस संदर्भ में हम जानेंगे इस वीडियो में और इन पत्रों की जो मुख्य मुख्य जानकारी है इसी पर हम प्रकाश डालेंगे। तो साथियों, जैसा कि आपको ज्ञात है, 12 जनवरी को प्रतिवर्ष स्वामी विवेकानंद जी के जन्म दिवस को हम युवा दिवस के रूप में मनाते हैं, यही बात यहाँ पर कही गई है। और इस अवसर पर जो सामूहिक सूर्य नमस्कार होना है वो प्रत्येक विद्यालय या महाविद्यालय में होगा, ठीक है, शिक्षण संस्थाओं में होगा। किंतु यहाँ पर एक बात ध्यान देने की है कि प्राथमिक कक्षाओं के जो विद्यार्थी हैं कक्षा एक से पांच तक के, वे सामूहिक सूर्य नमस्कार में शामिल नहीं होंगे, किंतु वे शामिल होंगे केवल दर्शक की भांति। इस बारे में पत्र में जानकारी दी गई है, ठीक है। तो साथियों, जो कार्यक्रम होना है उसका समयावधि भी दी गई है कि नौ बजे से साढ़े दस बजे तक का यह समय होगा, ठीक है। इसी बीच, इसी समय के बीच में जो कार्यक्रम है वो संपादित होगा। इसमें एक बात कही गई है कि पूर्ण रूप से मतलब यानी जन चेतना जागृत करना है, यानी अधिक से अधिक जन सामान्य तक इस बात को हमको प्रेषित करना है कि वे अधिक से अधिक वे शामिल हो। और साथियों, इसी पत्र में यह बात भी कही गई है कि जो सूर्य नमस्कार है इसमें शामिल होना स्वैच्छिक है, किसी पर कोई बंधन नहीं है, स्वेच्छा से शामिल हो सकते हैं। तो साथियों, यहाँ पर <clears throat> सूर्य नमस्कार से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी निर्देश दिए गए हैं। जैसा कि यहाँ कहा गया है कि 12 जनवरी 2023 को प्रातः 9 बजे से 10:30 बजे तक कार्यक्रम संपादित होगा। कार्यक्रम में राष्ट्रीय गीत होगा, वंदे मातरम तथा मध्य प्रदेश गान का सामूहिक गायन होगा। तत्पश्चात सूर्य नमस्कार एवं प्राणायाम पूर्व की भांति रेडियो के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी का रिकॉर्डिंग संदेश प्रसारित किया जाकर कार्यक्रम संपन्न होगा, ठीक है। तो यह महत्वपूर्ण जानकारी है, ठीक है। और यहाँ आगे कहा गया है कि सामूहिक सूर्य नमस्कार का आयोजन समस्त शिक्षण संस्थाओं में एक साथ एक संकेत पर किया जाएगा। जिन शिक्षण संस्थाओं में मैदान नहीं है तो वे अपने विद्यार्थियों हेतु निकटतम जो संस्था है या शाला है, वहां का जो मैदान है वहां पर वो पहुंचेंगे और यानी वहां पर उनके लिए सूर्य नमस्कार आयोजित होगा, ठीक है, यह कहा गया है। और अगले प्रश्न में देखिएगा, यहाँ जिला से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दी गई, क्योंकि हम विद्यालयों से संबंधित जानकारी पर ही फोकस करेंगे। सातवें बिंदु पर देखिएगा, प्रत्येक शिक्षण संस्था छात्रावास स्तर पर निर्धारित समय पर सूर्य नमस्कार किया जाए। इस आयोजन में कक्षा छठवीं से बारहवीं तक के तथा महाविद्यालय विद्यार्थी शामिल होंगे। प्राथमिक शाला के में कक्षा एक से पांच तक के बच्चे सूर्य नमस्कार करने में शामिल नहीं होंगे, लेकिन वे दर्शकों के रूप में उपस्थित रहेंगे, जैसा कि हमने प्रारंभ में ही बता दिया है। और आगे देखिएगा, इस प्रश्न पर जो जानकारी दी गई है, ठीक है, कि जो सूर्य नमस्कार है उसके लिए विद्यार्थी हैं वो जो छात्राएं हैं वो सलवार सूट या ट्रैक सूट पहनेंगी तथा स्कूल छात्र जो है वो स्कूली गणवेश या ट्रैक सूट पहनकर सम्मिलित होंगे, यह कहा गया है, ठीक है। और सामूहिक सूर्य नमस्कार से संबंधित जो मार्गदर्शी बुकलेट है वो विगत वर्ष में ही समस्त शालाओं को प्रदान की जा चुकी है। इस संबंध में यहाँ पर जानकारी दी गई है। साथ ही इसके अलावा एक पीपीटी भी जारी की गई, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसके बारे में बहुत हम संक्षेप में अभी देखेंगे, ठीक है। तो इसका प्रयोग करना है। और आगे यहाँ पर जो कहा गया है कि सामूहिक सूर्य नमस्कार हेतु एक से बारह जो स्थितियां मुद्राएं हैं सूर्य नमस्कार की, ठीक है, तो सामूहिक सूर्य नमस्कार के दौरान एक से बारह तक गिनती संचालन के साथ जो निम्नानुसार स्थितियां हैं, ये जो स्थिति यहाँ पर दी गई है, इनका प्रयोग किया जाएगा। नंबर एक में प्रार्थना मुद्रा है, नंबर दो में हस्त उत्तान पादासन है, तीन में है पाद हस्तासन है और चार में है अश्व संचालनासन, पांचवें में है पर्वतासन, छठवें में है अष्टांग नमस्कार, सातवें में है भुजंगासन, आठवें में है पर्वतासन, नौवें में है अश्व संचालनासन, दसवें में है पाद हस्तासन है और ग्यारहवें में है हस्त उत्तानासन और बारहवें में है प्रार्थना की मुद्रा। तो ये स्थितियां होंगी जिनके बारे में भी हम संक्षेप में भी देखेंगे। इसके पश्चात यहाँ जो जानकारी दी गई है कि सामूहिक सूर्य नमस्कार का जो प्रचार प्रसार है उसे हमें करना है, जिससे अधिक से अधिक लोग सम्मिलित हो, ठीक है। जैसा कि हमने पूर्व में बताया कि जो सूर्य नमस्कार में सम्मिलित होना स्वेच्छा पर निर्भर करेगा, इसमें कोई बाध्यता नहीं है, यह भी जानकारी इस पत्र में दी गई है। और आगे यह भी कहा गया है कि जो लोग अस्वस्थ हैं तो चिकित्सीय परामर्श के पश्चात ही वे इस सूर्य नमस्कार में शामिल होंगे। फिर आगे यहाँ कहा गया कि आयोजन स्थल की साफ सफाई के संदर्भ में महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर दी गई है, ठीक है, पूरी व्यवस्थाएं पहले से ही कर लेना है। आइए अब हम हमारे सम्मानीय जिला दंडाधिकारी महोदय के पत्र का भी अवलोकन करते हैं। यहाँ पर जो महत्वपूर्ण जानकारी वो दी गई है, कब क्या होना है, जैसा कि यहाँ पर दिया गया, प्रातः नौ बजे विद्यार्थियों का मैदान में एकत्रीकरण एवं सूर्य नमस्कार हेतु निर्धारित स्थल पर अपेक्षित दूरी पर पंक्तिबद्ध स्थान लेना, ये नौ बजे हो जाना चाहिए। फिर दस बीस पर क्या होगा, माननीय मुख्यमंत्री जी का मंच पर आगमन होगा, जैसा कि बताया गया है, ठीक है। और प्रत्येक विद्यालय में रेडियो के माध्यम से यह जानकारी प्रेषित होगी। फिर तीसरे क्रम पर देखिएगा, प्रातः नौ पच्चीस पर क्या होगा, माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा स्वामी विवेकानंद जी तथा मां सरस्वती जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण होगा। फिर प्रातः नौ तीस बजे क्या होगी, माननीय मुख्यमंत्री जी का स्वागत होगा। और पांचवें क्रम पे देखिएगा, आकाशवाणी के सभी केंद्रों से सीधा प्रसारण प्रातः नौ तीस बजे से दस पंद्रह बजे तक होगा, जिसमें क्या क्या होगा, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम होगा, स्वामी विवेकानंद जी की वाणी सुनाई जाएगी, फिर माननीय मुख्यमंत्री जी का संदेश होगा और चौथे क्रम पर देखिएगा सामूहिक सूर्य नमस्कार एवं प्राणायाम होगा।
और फिर साढ़े दस बजे क्या होगा, आभार एवं कार्यक्रम का समापन होगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर कार्यक्रम दिया गया है। इसके अलावा साथियों यहाँ पर जिला शिक्षा केंद्र के द्वारा पत्र जारी किया गया है और कितने लोग सम्मिलित हुए इस संबंध में भी संख्या के बारे में जानकारी दी गई है। अब बात करते हैं साथियों पीपीटी की, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर सूर्य नमस्कार की कुल बारह स्थितियां बताई गई हैं। क्रमशः यदि हम देखें तो सूर्य नमस्कार के संदर्भ में यहाँ महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। ठीक है, और यहाँ पर एक एक करके समझाया गया है। पहली स्थिति में क्या होगा, प्रार्थना मुद्रा, उसकी विधि दी गई है यहाँ पर। इस तरह से यहाँ पर दूसरे क्रम पे देखिएगा, स्थिति दो हस्त उत्तानासन दिया गया है, इसकी पूरी विधि दी गई है। तीसरे क्रम पे यहाँ पर देखिएगा ये पाद हस्तासन दिया है, तो इसकी पूरी विधि यहाँ पर दी गई है। ठीक है, आगे देखिएगा चौथे क्रम पे अगर हम बात करें तो ये अश्व संचालनासन। तो इस तरह से आप देखेंगे पूरे जो बारह स्थितियां हैं सूर्य नमस्कार की, उसके बारे में इस पीपीटी में जानकारी दी गई है। चाहे तो इसे आप प्रिंट भी करा सकते हैं। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में सूर्य नमस्कार के संदर्भ में हमने महत्वपूर्ण जानकारी आप तक प्रेषित करने का प्रयास किया है। आशा करते हैं जानकारी उपयोगी और महत्वपूर्ण लगी होगी। मिलेंगे अगले कालखंड में, तब तक के लिए जय हिंद।